नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका, आपके अपनी चैनल अंजली न्यूस कौन में, मैं हूँ आपकी वही अंजली कुछ खास जानना है तो प्यार करके देखो, अपनी आँखों में किसी को उतार करको देखो, चोट उनको लगेगी आंसु तुम्हें आ जाएंगे, ये एहसास जानना है तो दिल हार करके देखो जी हाँ आपने सही सुना, हम आज के देली राज़ी फल की बात कर रहे हैं, आज के दिन जिनका बज्जे है, ये फिर मैरिज उनिवर्सरी है, उनको मेरी और से धेर सारी बधाई हो और शुब काम नाए हो, तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं अगर आज कुछ बड़ा हासिल कर लिया, तो अपने से छोटों को कभी मत भूलो, क्योंकि जहां सुई का काम होता है, वहां तलवार काम नहीं आती हर सुर्यास्त हमारा एक दिन कम तो जरूर करता है, लेकिन हर सुर्य उदे हमारे जीवन में आशा की एक नई किर लेकर आता है अगर आपको खुद पर हे विश्वास नहीं है, तो आप भगवान पर विश्वास नहीं कर सकते खुद को इतना मजबूत बनाओ, कि कोई चाकर भी आपको अपने लक्ष से दूर ना कर पाए अपने लक्ष की और बढ़ते रहो, जितना तुम सोचते हो, वो उससे कहीं ज़्यादा नस्दीख है खुद की दुल्ला किसी और के साथ करना बंद करो, तुम सबसे बहतर हो केवल उनहीं के साथ रहने की कोशिश करें, जो आपको उँचा उठाने वाले हैं कभी-कभी आप अपनी खुद की ताकत का एहसास नहीं करते हैं तब तक कि आप अपनी सबसे बड़ी कमजोरी का सामना नहीं करते अगर आप एक चैंपियन बनना चाहते हैं, तो अपने जीवन में बहुत मस्बूत बने आप असलियत में कभी भी किसी और के लिए परयाप्त नहीं होंगे अगर आप पहले खुद के लिए परयाप्त नहीं है मन ही सब कुछ है, आप जो सोचते हैं, आप बन जाते हैं जब आप अपनी कीमत जानते हैं, तो कोई भी आपको बेकार महसूस नहीं करवा सकता एक दिन आप उस थान पर होंगे, जहां आप हमेशा रहना चाहते थे बस विश्वास करना बंद ना करें इस दुनिया की कोई भी चीज आपको खुश नहीं कर सकती, जब तक कि आप खुद खुश होना ना चाहें तो शिरवाद में मैं आपको बता दू कि आज आपके लिए भागिशाली रंग रहने वाला है ग्रीन कलर यानि किहारा और भागिशाली अंक जो रहेगा, वो आपके लिए नंबर तीन रहेगा आसे तारग कहते है कि जब तक आपका काम पूरा नहीं होता, काम की वज़ज से आपको मन की शांती भी नहीं बिलेगी और तब तक आपको रुकना भी नहीं चाहिए, बलकि काम को खतम करके ही चैनल लेना चाहिए काम करते समी आपको बार-बार छोड़ देने का खयाल मन में आ सकता है मन की बात मत सुनीगा फिर भी आप खुद को प्रिवित करकी ध्यान बनाई रखने की कोशिश करेंगे आंतमी जीव यकीन मानें आपकी ही होगी अपनी व्यक्तित्व के बदलाव को देख कर आपको आत्मिक समाधान भी मिलना शीरू हो जाएगा अगर आप इसमें और भी बडोतरी चाहती हैं तो आपको मारिटेशन यान करना चाहिए रोज सुभा अर्ली मॉनिंग में साथी में सितारे कहते हैं कि आज का दिन जो है कुछ रोचक साहित्ते और ज्यान वर्दक पुस्त के पढ़ने में स्पैंट हो सकता है इसका आपकी विक्तित्व और बहुत पॉज़री प्रभाव पढ़ेगा आपकी काफी नॉलज बढ़ सकती है जिन्दिगी को जीने के लिए आपको कई चीजे मिल सकती है आपके सूजबुच के लिए किये गई निर्ने आर्थी की रूप से आपको काफी मजबूत बना सकते है आर्थी सिते में आज कोई भी दिक्कत नज़र नहीं आ रही है सब कुछ नॉर्मल चलता रहेगा किसी अजनबी या आप पर इचीत व्यक्ती से रूपए पैसे का लेन दिन करते समय आज आपको साथानी बढ़तने की बेहत जरूरत है साथ में किसी जरूरतमंद दोस्त की भी मदद करने से पहले अपने बजट का ध्यान जरूर रखना होगा कहिए नहोगा बजट से बाहर हो जाए क्योंकि आपके भी आर्थिक सिती इस समय ज़्यादा मचबूत नहीं है लेकिन हाँ नॉर्मल कहीं जा सकते है तो अभी आपको सबसे पहले अपने बारे में अपने फैमिली के अपने बच्चों के बारे में सोचना है फिर आप किसी और के बारे में सोचिएगा साथ में आज इस सितारे आपकी ये भी कहते हैं कि आज काम में ज़्यादा उल्जन की वज़से आप परिवार को वक्त भी नहीं दे पाएंगे ऐसा आप मैसे कुछ लोगों को होगा इस बार से आपको नराजगी हो सकती है आज काफी सारी बातों को अखेले ही हैंजल करना पर सकता है जब को मांसिक तनाव तो देगा ही लेकिन हाँ आपकी लगन काम को पूरा करने के लिए मददगार साबित हो सकती है लेकिन आपकी जो हैं साथ में लगन जो हैं इसको स्ट्रॉंग करने के लिए आपको फोकस करना पड़ेगा चाहे जो भी कठिनाई आएं आज आप जल्दी हार नहीं मानेंगे आपका अत्मबल आपका विश्वास हमेशा कायम रहेगा इसके साथ ही आज सितारे ये भी कहते हैं कि महमान नवाजी और मौज मस्ती में कुछ समय आप स्पंच कर पाएंगे दिन भर बीजी रहेंगे काम का वोज भी रहेगा लेकिन बहुत ज़्यादा उत्सा के वज़े से और काम बनने की कारण आप थकान को भूल जाएंगे चोटी से बात को लेकर समन्तों में खटास वगएरा अगर आई थी तो इसको सुलजाने की कोशिश करें साथ ही दूसरों के वज़े से आपको भी कुछ आर्धिक समस्याइं पैदा हो सकती हैं अगर आप समय पर ही इसको कंट्रोल कर लें तो आपको कोई भी दिक्कते नहीं आपाएंगे तो चलिए बागे बड़तुर बात करते हैं आज की बिस्नस के और करेट के बारे वे तो आज इस समय भागी और ग्रव किस्ति आपके कर्मों को और भी जादा मजबूत कर रही है किसी की मदद की बजाए आप खुद भी सभी कारे करने में सक्षम रहेंगे नौकरी पेशर विक्ति किसी भी सरकारी मामलों को ध्यान पूरक हल कर पाएंगे कोई भी दिक्कत नहीं आएगे उनको सौल्ट करने में आज़ी को सितिकों सुधारने का प्रयास आपका लगातार जारी रहेगा कारिक शित्र में सबी फैसला आपको ही लेना पड़ेगा क्योंकि किसी और की गलती का खामयाजा आपको भगत ना पढ़ सकता है सिरकारी नौकरी में भी किसी व्यक्ति की कारण परिशानी उत्पन हो सकती है इसलिए लोगों से विवहार करते समय आपको सावधानी काफी हद तक अपनानी चाहिए प्लानिंग्स के अनुसार ही काम करें तभी स्ट्रस कम होगा वरना उधल पुतल हो सकती है आपको ऐसा लगेगा कि जैसे कोई विच्वी विवस्थित नहीं है तो आपको जो है प्लानिंग के साथ ही हर कारे को करना चाहिए चलिए बागे बढ़ते और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में तो आज के लव लाइफ आपके लिए कहती है कि परिवारे कचो महाल है वातावरन है वो सब कुछ नॉर्मल ही रहेगा किसी वे ब्रेत लिंगे मित्र से दोस्ती प्रेम में परणित हो सकती है साथ है मैं आज जब पार्टनर्स में कमपैटिबिलिटी होने की वज़े से सुक और शान्ती भरी रहेगी आपस में आज राय मिलती नज़र आएगी लव लाइफ से जुड़े विचार बदलने के लिए अपने अंदर बदलाव लाना बहर ज़रूरी है इसके लिए आज मोटिवेशन का सहारा ले सकते है साथ हिमया सितारे कहते हैं कि दिन भर की विवस्तिता के बावजूद बरिवार के साथ कुछनवा समय आप बिता पाएंगी विवास से रिलेटीड चीजों का खुलासा होने की संभावना भी बन रही है इसलिए अभी इन सब बातों से दूर ही रहें तो ही आपके लिए अच्छा साबित होगा चलिए बात करते हैं और वागे बढ़ते हैं स्वास्तिक के बारे में स्वास्तिक कहता है कि काम के दिखता और तनाव की वज़ा से सिर्दर या माईगरिन की दर्द उठ सकती है आकर स्वास्तिक आपके लिए चिंता गाज विशे हो सकता है गरत खान पान की वज़े से आपको असर आपके वजन पर पढ़ सकता है इसलिए आपको काफ़ी हद तक खाने पीने की चीज़ों पर जो है साफधानी बर्थनी होगी वही चीज़े खाए जो आपके लिए बैट से रही गए साथ में आज ब्लड प्रेशर डाइबेटेज वाले मरीजों को ध्यान रखना है आपको हल्की फुल्की चीज़े खानी चाहें मीठा नहीं खाना चाहिए जारा से जादा हो सके तनाव से दूर रहेगा अपना ख्याल रखेगा चली बंत में बात करते हैं आज के विशी शुपाई के बारे में तदा आप के लिए विशी शुपाई रहेगा कि आज आज आपको शीव परिवार की पूजा करनी चाहिए साथ में अगर आप भगवान शीव के मंतर का जाब करते हैं जैसे कि ओम नम शीवाए या फिर ओम त्रेम बकम यजा महें सुगंधिम पुष्ठी वर्दिनम उर्वारुकमी में बंदेनात मृतिर मोक्षिम आमरिताब इस मंदर का भी जाब करते हैं तो आपको काफी हद तक फायदा मिल सकता है साथ इवी जो सबसे चीज़ी इंपॉर्टन है वो आपको जरूर करनी है कि आपको मैडिटेशन जरूर करना है तो आपको इन बड़ी हैसान उपाय से आपको बहुत हद तक और बड़ा फायदा हो सकता है तो दोस्ते अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सबस्क्रेब करना बिल्कुल भी मत भूलीगा धन्यवाद